Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.
Welcome to future या दोस्तों चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए FREEMANS कंपनी के फेवर ग्लास मेजरमेंट टेप लेके आऊँ। पहले मैंने 30 मीटर पर बनाई थी तो आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया था। अब मैं आपके लिए 50 मीटर के लेके आऊँ। जैसे कि मैंने आपको शुरू में भी पहले भी बताया था कि ये जिनसे मेजरमेंट टेप बनाती है 30 मीटर से लेके 50 मीटर और 100 मीटर तक के बनाती है। तो फेवर ग्लास में दोस्तों क्वालिटी इनमें सबसे बेटर क्या आती है ये आज हम इस पर बात करेंगे। तो दोस्तों जो सा वीडियो का लाइक का टारगेट मैंने रखा वो मैंने दस हज़ार का रखा है, वो मुझे पता सभी कारपेंटर भाई वीडियो शुरू होने से पहले लाइक का बटन दबा देंगे। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों एक बार मैं मेजरमेंट टेप फेवर ग्लास के आपके सामने से भी दिखा देता हूँ कि इसके अंदर हमें तीन मॉडल आते हैं। तो कंपनी ने अलग अलग नेम दे रखे होंगे तो आपको नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों जैसे हमने बोला है कि कंपनी के फेवर ग्लास मेजरमेंट टेप है, तो दोस्तों कई बार आप सोचते होंगे फेवर ग्लास क्या चाहिए। दोस्तों फेवर ये होता है, कई बार आपने देखा केबल की वायर के अंदर भी होता है, इसके अंदर क्या होता है कि मजबूती बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो इतनी जल्दी क्रैक नहीं होता। ये देखिए फेवर ग्लास, ये होता है फेवर, क्योंकि आपको इसके अंदर नज़र नहीं आएगा, तो इसके रिबन के अंदर कंपनी ने डाला होता है। अगर मैं इसकी चौड़ाई की बात करूं तो तेरह एम एम के करीब है। और दोस्तों इसकी मजबूती फेवर ग्लास के डलने से इतनी ज़्यादा हो जाती है कि जो सा स्टील का इंची टेप है उससे भी तीन गुना ज़्यादा ये बढ़ जाता है। ये देखिए इसमें ऐसे कभी भी क्रैक पर नहीं आएगा, यानी कि ये नहीं होगा कि दो चार महीने में आपका ये डैमेज होएगा, सालों साल चलने वाली चीज़ है, यानी कि दादा खरीदे पोता भरते, इस ये मेजरमेंट टेप ऐसे हैं। दोस्तों इसके ऊपर कंपनी ने लिखा भी हुआ है फ्री मैन फेवर ग्लास पचास मीटर, यानी कि इसके अंदर जो सा रिबन आता है पचास मीटर आता है। पचास मीटर की रिबन की क्वालिटी, अगर हम फेवर ग्लास की क्वालिटी की बात करें तो आमतौर पर क्या होता है, जितने भी हमारे हम हमारे जो से मेजरमेंट टेप आते हैं वो उनके अंदर रिंकल आ जाता है, यानी कि जब कभी भी हम साइज वगैरह लेते हैं तो उनके अंदर रिंकल की वजह से यहाँ पर क्रैक आ जाता है। जिस तरीके की हम साइज चाहते हैं उस तरीके का आता नहीं। ये देखो मैं अगर इसको इकट्ठा भी कर दूंगा इस तरीके से तो इसके अंदर रिंकल नहीं आएंगे। ये देखो इसके अंदर रिंकल नहीं है, एक भी इसके अंदर रिंकल वगैरह नहीं आया। ये देखिए एक भी रिंकल वगैरह नहीं आया। तो दोस्तों जिस भी तरीके की आपको मेजरमेंट की जरूरत है उस तरीके का आप परचेज कर सकते हो। एक तरफ तो इन्होंने इंची के अंदर दे रखी है मार्किंग, ये देखिए एक, एक दो तीन चार पाँच और ये फुट आ गया। तो एक तरफ इन्होंने सेंटी में दे रखी है। अगर आपको जैसे दो एम एम का निशान लगाना है तो दो एम एम का बड़ी आसानी से लगा सकते हो। अगर दोस्तों इसकी मैं हुक की बात करूं तो कई भाई क्या करते हैं, इसको डाउन करके यहाँ से साइज ले लेते हैं। तो आपने इसको हुक को डाउन नहीं करना, तो मेजरमेंट जो सी आपकी यहीं से ही आएगी, यानी कि यहाँ से अगर आप मेजरमेंट करोगे आपकी बिल्कुल परफेक्ट आएगी। जैसे आपने चार इंची का निशान लगाना है तो इसको हुक को डाउन नहीं करना, हुक को सीधा करना है। तो यहाँ पर भी इन्होंने ब्रांडिंग कर रखी है, देखो फेवर ग्लास लिखा हुआ है।
दोस्तों ये औरों से मेजरमेंट टेप अलग क्यों है? देखो कंपनी ने यहाँ पर दो स्टील के थिम्बर लगा रखे हैं, ये क्या करते हैं आपस में मूव करते हैं, सर्कल की तरह घूमते हैं। इसके साथ क्या होता है, होता है जो हमारी रिबन की प्रिंटिंग होती है वो डैमेज नहीं होती है, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलती है। नहीं तो अगर ये चीज़ें जाम होती तो हमारा रिबन की जो सी प्रिंटिंग थी इसके साथ अटैच होकर चलनी थी, जो सा प्रिंटिंग इसकी ख़त्म हो जानी थी। ये देखना ये मूव कर रहा है, ये जाम नहीं है, ये देखो बैरिंग की तरह काम कर रहे हैं दोनों। ये देखिए जब मैं इसको करूँगा ये देखिए किस तरीके से घूम रहे हैं, यानी कि एक तो चलने में भी ये बहुत ज़्यादा फ्री हो रहा है। ये देखिए, तो ये आम हमें इंची टेपों में नहीं मिलती जो इसके अंदर है। दोस्तों अगर मैं इसकी बॉडी की बात करूं तो अनब्रेकेबल है, एबीएस केस है। ये देखिए अगर गिर भी जाता है तो हमारा डैमेज नहीं होगा। तो दोस्तों इसके अगर मैं हैंडल की बात करूं तो लॉन्ग हैंडल है इसके साथ दे रखा है, यानी कि हमें इकट्ठा करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो इसके अंदर ये देखिए तो ये नहीं होगा ये आपका सर घूम नहीं रहा, ये आपका मूव कर रहा है। तो इसके अंदर भी कंपनी ने रिंकल डाले हुए हैं कि हमारे हाथ से अगर गीला हो तो स्लिप ना हो, तो बड़ी आसानी से ये मूव कर रहा है। तो दोस्तों इसका गियर भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, यानी कि आवाज़ नहीं आती। और दोस्तों इसकी जो सी ग्रिपिंग है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ग्रिपिंग इन्होंने दे रखी है। मेन पर्पज़ ये होता है जब हम रिबन को निकालते हैं इस तरीके से, जब हम इसको लपेटते हैं तो कई बार क्या होता है ये चीज़ हैंडल हमारे ना फिंगर्स में लगता है। ये देखिए कितना डिस्टेंस बना हुआ है इसके अंदर। और दोस्तों इस रिबन की खास बात क्या है, ये यानी कि आपका बरसातों में धूप में यानी कि ये कभी ख़राब नहीं होने वाली चीज़ है। दोस्तों FREEMANS कंपनी का फेवर ग्लास का जो टॉप घेर है ये आपको नज़र भी आ रहा होगा। इसके अंदर खास बात क्या है दोस्तों, जब कभी भी हम रिबन को इकट्ठा करते हैं यानी कि ये एक बार जब ये राउंड लगाता है तो तीन बार ये रिबन घूम जाता है। इसमें यही एक खास बात है। ये देखिए जब मैं इसको ऐसे करूँगा तो यानी कि तीन बार ये मूव कर लेगा, यानी कि इससे टाइम की भी बचत होती है। यानी कि जैसे ये निकाला हम लोगों ने, ये निकाला तो हमने क्या किया, जब मैं इसका यहाँ से सर्कल करूँगा तो ये तीन बार घूम जाएगा। ये देखो। और दोस्तों इसके अंदर भी कंपनी ने कर रखा है, यानी कि 50 मीटर यानी कि एक फुट के करीब है। ये देखिए ये सारी चीज़ें। और दोस्तों जैसे कि मैंने बताया था किसी को अगर जैसे दो एम एम का निशान लगाना है तो वो ये ले सकता है, अगर किसी को एक एक एम एम का निशान लगाना है तो वो ये ले सकता है। यानी कि किसी का बहुत ज़्यादा बारीकी का काम है तो ये वाला मॉडल ले सकता है वो। अगर किसी का थोड़ा सा मोटा काम है यानी कि उसको दो एम एम पर ही निशान लगाने तो वो ये वाला परचेज कर सकते हैं। दोस्तों जब हम मेजरमेंट टेप से कोई भी चीज़ वगैरह नापते तो हमारे दिमाग में यही रहता है वे इसमें क्या थोड़ा बहुत फ़र्क आता है। हाँ कंपनी बोलती है अभी उन्नीस बीस का फ़र्क तो होगा ही है जिस हिसाब से। अगर दोस्तों मैं इसके साथ अगर करता हूँ, ये भी मेरे पास फ्री मैन का, अगर मैं इसको पाँच इंची पर रखता हूँ तो देखता हूँ इसमें कितना फ़र्क आता है। तो दोस्तों ये आपके सामने है, इसके ऊपर यानी कि फ़र्क नाम मात्र के करीब है। ये देखिए आपके सामने नज़र आ रहा है ये। तो दोस्तों कभी भी हम जैसे मेजरमेंट वगैरह करते हैं, जैसे हमने अपनी पमैश वगैरह निकालनी है, जीने की निकालनी है, तो इसमें क्या खासियत है, ये यहाँ से बिल्कुल ना कॉर्नर से साथ में चिपक जाएगा। अगर स्टील का होता तो इसमें चिपकना, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये बिल्कुल साथ से आ गया, ये देखिए बिल्कुल और ये देखिए, वो नीचे जाके भी एकदम इसका कोना बन जाएगा। तो यानी कि इसके मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट होती है। अगर आपने मेजरमेंट वगैरह करनी है तो फाइबर ग्लास का सबसे बढ़िया है। तो दोस्तों कई जगह क्या होता है, हमें एम एम में मेजरमेंट वगैरह करनी होती है, तो कई जगह हमें अपने इंची या फुटों में करनी होती है, तो आप दोनों तरीके से कर सकते हैं। अगर एम एम में करनी है तो एम एम में भी है इधर, अगर आपने इंची या फुटों में करनी है तो आप इधर से भी मेजरमेंट कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे कि मैं अब इंची के अंदर कर रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ से ये अच्छी तरीके से आ जाएगा। तो ये हम मेजरमेंट बड़ी आसानी से हो जाती है। दोस्तों जब हमारी उम्र यानी कि 40 से 50 60 साल की उम्र में होती है तो उस टाइम क्या होता है, हमारी आइस वगैरह वीक हो जाती है, जिससे बारीक अक्षर हमें देखे नहीं जा सकते। दोस्तों कंपनी ने क्या कर रखा है, जो सी प्रिंटिंग भी कर रखी है, बड़ी बिग कर रखी है, ये आपको नज़र आ रही होगी, ये देखिए। तो अगर हमारी आइस वीक भी है तो भी हम बड़ी दूर से इसकी प्रिंटिंग देख सकते हैं, ये देखिए। दोस्तों फाइबर ग्लास इंची टेप का ये फ़ायदा, कोई भी हमें गोल वगैरह चीज़ की अगर मेजरमेंट वगैरह करनी हो तो बड़ी आसानी से हो। जैसे मैं पेड़ की कर रहा हूँ तो हमें यहाँ से सेंटी में भी मिल जाएगा, तो इंची में भी मिल जाएगा। तो यानी कि इसमें दोनों फ़ायदा है। जो हम अगर हम इंची में या फुट में करना चाहेंगे तो ऐसे भी हम कर सकते हैं, तो इस तरीके से भी कर सकते हैं, ये देखिए। तो फाइबर ग्लास का ये फ़ायदा है, अगर गुलाई में एकदम साथ में चिपक गया, ये अगर लोहे का होता है, स्टील का होता तो उसने साथ में चिपकना नहीं था, ये देखिए बिल्कुल साथ में लग गया है। दोस्तों मैं आपको बार-बार बताता रहता हूं कि वीडियो को जरूर लाइक किया करो और दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी बताया करो ये आपको वीडियो कैसी लगी और यारों दोस्तों में भी आप शेयर किया करो। तो दोस्तों जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है, अगर 30 मीटर की है तो 30 मीटर का ले सकते हो, अगर आपकी 50 मीटर की ओपन रील की रिक्वायरमेंट है तो आप उस हिसाब से परचेज कर सकते हो। तो इसमें क्या 100 मीटर का भी आता है, जिस जिस तरीके से आपकी रिक्वायरमेंट आप परचेज कर सकते हो। अगर दोस्तों आप चाहते हो फ्रीमैन टेप पर जो उनसे ये मार्किंग की होती है वुड वर्किंग पर, इनका क्या क्या इनका रोल होता है, किस तरीके से की जाती है, आमतौर पर हम या इंची में और एमएम में ही जाते हैं, बाकी हमें इस पर पता नहीं रहता ये मार्किंग किस चीज़ की की होती है। अगर आप चाहते हो कि प्रॉपर इस पर भी वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने जरूर कमेंट करके बताना है। दोस्तों इस हुक का ये फ़ायदा है कि आदमी इसको इसके साथ मेजरमेंट अकेला भी कर सकता है, अगर कंपनी चाहते तो हुक को बंद भी कर सकती थी। तो इसके साथ क्या होगा, हमारी उंगली स्लिप नहीं करती यहाँ से। ये देखो, अगर अकेले को करना तो हमने ये लिया, सुम्बी ऐसे लगा दी, तो बड़ी आसानी से एक आदमी मेजरमेंट वगैरह कर सकता है। ये देखिए, अगर मैं अकेला हूँ यहाँ पर मैं मेजरमेंट करूँगा तो मैं इस तरीके से करूँगा। ये देखिए, इधर इधर दोस्तों अगर मार्किंग वगैरह करनी है तो इस टाइम मुझे सुम्बी की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इसके साथ क्या करूँगा, नीचे से मैं मार्किंग कर दूंगा। ये देखिए, मैं आपको नीचे से दिखाता हूँ, ये मैंने इसके साथ मार्किंग कर दी है। तो मुझे और आगे मार्किंग करनी है तो मैं बड़ी आसानी से इसके साथ मार्किंग कर दूंगा। ये देखिए, ये देखिए, इसका ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट है इसका। दोस्तों अगर हमने इसका मेजरमेंट के लिए अगर रिबन निकालना है तो बड़ी आसानी से निकलता है, यानी कि हाथ में ये नहीं कि झटका लगता है, तो बड़ी स्मूथ आराम से निकल रहा है। ये देखिए कितनी आसानी से निकल रहा है। तो दोस्तों जैसे कंपनी ने बताया हुआ है ये सर्कल यानी कि अगर एक बार घूमता है तो तीन बार हमारा रिबन इकट्ठा हो जाएगा इसके अंदर। ये बहुत खासियत है, ये मैं आपको करके करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितनी जल्दी हो गया। दोस्तों इसके अंदर कंपनी ने इतना अच्छा फंक्शन दे रखा है, जैसे मैंने बताया था ये एक बार जो था हमारा बाहर का सर्कल घूमेगा, अंदर का सर्कल तीन बार घूम जाएगा, यानी कि क्लोजिंग बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाती है इससे। ये देखिए, ये देखिए कितनी जल्दी हो गया, ये देखिए। तो, तो FREEMANS कंपनी के ओपन रील के बारे में मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, यानी कि इसमें 30 मीटर का भी आता है, 50 मीटर का भी आता है, 100 मीटर का भी आता है। जिस तरीके की आपकी रिक्वायरमेंट है तो उस तरीके से आप इसको परचेज कर सकते हो। तो दोस्तों ये इस टाइम ये मेजरमेंट के टाइम में ये नंबर वन कंपनी बन चुकी है। नंबर वन क्यों बन चुकी है? बेशक चाहे वो खरादिया हो, बेशक चाहे वो दर्जी हो, बेशक वो वुड वर्किंग की लाइन में हो, बेशक वो राजमिस्त्री हो, आर्किटेक्ट हो। तो दोस्तों जौन सा हम हमें जौन सा जब हम कारीगर वगैरह हम जब नाप वगैरह लेते हैं तो हमें बड़ा एक्यूरेसी से चाहिए होता है, तो इनके जो उनसे टूल मेजरमेंट के हैं वो नंबर वन पर आते हैं। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। मिलते हैं कि नई वीडियो के साथ, धन्यवाद।